बहुत से कपल्स ऐसे हैं जो प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं बट प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये कि कुछ ज़रूरी जांचें आपको ज़रूर करानी चाहिए, जिसमें थायराइड है, एचबी है, ब्लड प्रेशर है। अगर इसके बाद दूसरी और कोई आपकी मेडिकल कंडीशन नहीं है या फिर हस्बैंड की कोई मेडिकल कंडीशन नहीं है, आप सारी रिपोर्टें आपकी सही हैं, उसके बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही है, तो इसमें तो सबसे पहली बात आपको यही ध्यान देनी है कि आपको उन दिनों को टारगेट बनाना है जिन दिनों में ओवुलेशन होता है या जिन दिनों को हम अनसेफ डे भी कहते हैं, जिन दिनों में प्रेगनेंसी कंसीव होती है। उसकी जानकारी मैंने ऑलरेडी इन videos में दे रखी है। आपका जितने दिन का पीरियड है आप उसी के अकॉर्डिंग उन दिनों को टारगेट बनाएंगे जो कि अनसेफ डे है, जो videos में मैंने बताया है, क्योंकि प्रेगनेंसी को कंसीव करने के लिए आपको अनसेफ डेज को ही टारगेट बनाना है, तो डेफिनेटली प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। तो इन सारे videos का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आपका जो भी पीरियड का साइकिल रहता है, छब्बीस दिन का, अट्ठाईस दिन का, तीस दिन का, तो आप उसके अकॉर्डिंग इन videos को चूज करेंगे और उसमें जो भी टारगेटेड दिन है उनको टारगेट बनाएंगे एंड डेफिनेटली प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। वेल, इसके अलावा बहुत सारे लोगों का टाइम रिलेटेड भी बहुत क्वेश्चन रहते हैं कि हमारा फिजिकल रिलेशन में बहुत कम समय रहता है, तो उस पर भी बहुत सारी जानकारी मैंने दे रखी है जो कि इन videos में है, आप उसको भी नीचे लिंक प्रेस करके देख सकते हैं और उससे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Till then keep smiling, see you in next video.